हरिओम, आप लोगों का Maya Graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है CorelDRAW में जो ए फोर साइज़ का रूल्ड शीट को कैसे आप क्रिएट कर सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो पहले क्या है, एक आपको क्या करना है, इधर ए फोर साइज़ का एक शीट लेना है। ए फोर साइज़ लेने के बाद अभी देखो मैं आपको विथ ब्लीड एरिया बताने जा रहा हूँ, यानी आप उस डिज़ाइन को क्या है एज टू एज आप कट कर सकते हैं। तो अभी के लिए क्या है, इधर ये जो पेज में जो इधर स्ट्रिप जैसा है इसको डबल क्लिक करता हूँ तो ये क्या है पेज का जो प्रॉपर्टीज है वो बताएगा आपको। तो अभी देखो इधर क्या है ब्लीड एरिया इधर है, तो ये क्या है 3.175 है और जो पेज का विड्थ और हाइट इधर बता रहा है आपको। इस ब्लीड एरिया को इस पेज के साथ साइज के साथ आपको ऐड करके करना है, यानी लेफ्ट और राइट दोनों तरफ का जो भी ये ब्लीड एरिया आता है इसको इस साइज के साथ ऐड करके आपको साइज लेना है। तो वो मैं आगे बताऊंगा आपको। अभी के लिए क्या है इसको ओके बोलता हूँ मैं। तो देखो अभी ये क्या है ए फोर का एक शीट है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, एक रेक्टेंगल टूल लेता हूँ, लेके आपको क्या करना है ऐसे एक रेक्टेंगल लेना है। लेने के बाद अभी देखो अगर आपके पास पुराना वर्जन है तो आप क्या है रेक्टेंगल को आप डबल क्लिक करने से क्या होता है ए फोर साइज का जो पेज का जो साइज है उसी साइज का एक रेक्टेंगल आ जाता है। तो अभी के लिए इसको क्या है इधर व्यू में आता हूँ, आके इधर स्नैप टू पेज को एक्टिव रखता हूँ। रखते हुए अभी क्या है इसको ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो एज पे जैसे ही आता हूँ तो क्या हो रहा है ऐसे स्नैप हो रहा है। स्नैप होने के बाद आपको क्या है क्लिक को छोड़ देना है। अभी देखो ऐसे एक ए फोर साइज का एक ये आ गया। अभी मैं क्या करता हूँ इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ। कॉपी पेस्ट करने के बाद अभी इसको क्या है ब्लीड एरिया को मुझे ऐड करना है, तो वो क्या है 3.175 mm है। तो लेफ्ट और राइट में दोनों तरफ से ऐड करना है आपको। तो वो साइज क्या होता है अभी देखो 210 प्लस 3.175 और फिर से और एक बार क्या है 3.175 ऐड करना है आपको, यानी two one six, two hundred sixteen point thirty five आता है। तो अभी इसको क्या है टैब देता हूँ और हाइट में क्या है 303.35 आता है, यानी 303.35 mm है। तो इसको एंटर देता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया। तो अभी मैं क्या करता हूँ इन दोनों को सिलेक्ट करके इसे साइड में लेता हूँ। तो अभी इसको क्या है कटिंग मार्क भी दे देता हूँ अभी के लिए। तो इसको आपको क्या करना है इधर एक रेक्टेंगल लेता हूँ, लेके इस पॉइंट से ऐसे इस पॉइंट तक जैसे ही नोट करके स्नैप होता है तभी आपको क्लिक छोड़ना है। तो अभी के लिए रेफरेंस के लिए अभी मैं क्या करता हूँ एक कलर रेड रखता हूँ इसको। अभी देखो इसका कलर रेड किया मैंने। सो अभी इसको कन्वर्ट टू कर्व करो आप, कंट्रोल क्यू प्रेस करने से कन्वर्ट टू कर्व होता है। तो अभी इन इस पॉइंट को सिलेक्ट करके ब्रेक करता हूँ, ब्रेक करके इन दोनों पॉइंट को क्या है डिलीट कर देता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसको क्या है कंट्रोल को होल्ड करते हुए इस तरफ लेता हूँ, एक माउस राइट क्लिक किया मैंने। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करके क्या है ऐसे कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे नीचे लेता हूँ। तो देखो अभी ये आपको समझ में आ रहा है। तो अभी मैं क्या करता हूँ इस जो राइट साइड में जो ये है इसको सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके शिफ्ट के साथ इस आउटर बॉक्स को सिलेक्ट करके इसको क्या है आर बोलना है। तो देखो अभी ये राइट साइड आ गया अभी।
ये देखो इधर क्या है, राइट साइड में आ गया अभी। तो अभी मैं क्या करता हूँ, फिर से आपको क्या करना है, ये जो बॉटम में है इसको सिलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट के साथ इस बॉक्स को सिलेक्ट करके आर बोलना है, आर बोलने से राइट में आता है, बी बोलने से बॉटम में आता है। इसी तरह क्या है, इसको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके इस आउटर बॉक्स को सिलेक्ट करके इसको क्या है बी बोलता हूँ, तो बॉटम में आ गया अभी। देखो अभी ये क्या है, चारों तरफ क्या है ऐसे एक मार्क आ गया अभी, ये आपको दिख रहा है। जो सेंटर में बॉक्स है इसको क्या है डिलीट कर देता हूँ। एक बार आप इसको डीसेलेक्ट करके इसको सिलेक्ट करके डिलीट कर देना, तो देखो अभी ऐसे ये डिलीट हो गया अभी। इसको डिलीट करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, मुझे क्या करना है, वन इंच का मार्जिन रखना है, वन इंच का मार्जिन प्लस ब्लीड एरिया करना है मुझे। सो वन इंच का साइज क्या होता है, 25.4 mm होता है। तो एक बार क्या करता हूँ, यहाँ से यहाँ नोड देखो एज करके आ रहा है आपको, इधर से क्या है कंट्रोल को होल्ड करते हुए इस एज तक लेता हूँ मैं। तो देखो अभी ये क्या है 216.35 दिखा रहा है आपको। तो अभी मैं क्या करता हूँ, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इसको सिलेक्ट करके इसको क्या है टी बोलता हूँ। तो देखो अभी ये टॉप में आ गया। एक बार आप इसको डी सेलेक्ट करो, डी सेलेक्ट करने के बाद अभी देखो ये क्या है नर्ज डिस्टेंस है इधर। सो अभी इसको क्या करता हूँ मैं, ये जो डिस्टेंस आपको रखना है उस डिस्टेंस को लेता हूँ इधर, यानी 28.575 रखता हूँ, 28.575 लिया मैंने। सो इतना लेने के बाद अभी इसको एंटर दिया मैंने। अभी इसको क्या है सिलेक्ट रखते हुए एक बार कीबोर्ड में डाउन एरो प्रेस करता हूँ, तो देखो भी ऐसे एक लाइन आ गया अभी। अभी मुझे क्या करना है, ऐसे भी एक लाइन लेना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ फ्री हैंड टूल लेके आपको क्या करना है, एज करके जैसे आता है तभी आपको क्या है कंट्रोल को होल्ड करते हुए इस एज तक लाना है आपको। लाके अभी क्या करता हूँ इधर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद शिफ्ट के साथ इस बॉक्स को सिलेक्ट करके आपको क्या है एल प्रेस करना है। तो देखो अभी ये लाइन लेफ्ट में आ गया। अभी एक बार इस लाइन को क्या है सिलेक्ट करो आप, सिलेक्ट करने से लाइन सिलेक्ट हुआ है। अभी कीबोर्ड में क्या है राइट एरो प्रेस करना है, तो देखो अभी ऐसे राइट साइड में आ गया। अभी अगर समझो आपको ये डबल लाइन करना है तो आपको क्या करना है, एक बार इसको डीसेलेक्ट करता हूँ। सो अभी फिर से नर्ज ऑफसेट में आता हूँ, आके इसको क्या है वन एम एम रखा है मैंने। अभी इस लाइन को क्या है कॉपी पेस्ट करता हूँ, कॉपी पेस्ट करके टॉप एरो प्रेस करता हूँ, तो देखो अभी ऐसे ऊपर आ गया। अभी फिर से इस लाइन को सिलेक्ट करके कॉपी पेस्ट करता हूँ, करके लेफ्ट एरो प्रेस किया तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी समझो मुझे क्या करना है, अभी इस, इस पोर्शन को इसके साथ ऐड करना है, तो अभी मैं क्या करता हूँ इधर स्मार्ट फिल कर लेता हूँ। ये क्या है इंटरेक्टिव फिल टूल के अंदर क्या है स्मार्ट फिल है। सो इसको क्लिक करता हूँ मैं। सो देखो भी ये सब सिलेक्टेड है अभी। एक बार इसको आप क्या करो ऐसे बाहर से ड्रैग करो तो दोनों सिलेक्ट हुआ है अभी, ये दोनों पोर्शन सिलेक्ट है। शिफ्ट के साथ इन सबको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके आपको क्या करना है क्रिएट बाउंड्री बोलता हूँ। सो क्रिएट बाउंड्री बोलने से देखो अभी एक ऐसे एक आउटलाइन जैसा आ जाता है। देखो अभी ऐसा आया है। अभी देखो इन सबको क्या है सिलेक्ट करके आपको डिलीट करना है। तो देखो अभी इन सब लाइंस को क्या है डिलीट कर देता हूँ। सो एक एक करके सिलेक्ट करके आपको क्या है डिलीट करना है।
सो ये सब डिलीट करने के बाद अभी क्या है, इसको सिलेक्ट रखते हुए शिफ्ट के साथ ये बॉक्स को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके एल प्रेस करना है तो लेफ्ट में आ गया। अभी टी बोलता हूँ तो टॉप में आ गया अभी। सो ये आपको समझ में आ रहा है। तो अभी मुझे क्या करना है, लाइंस को ड्रॉ करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर फिर से आप क्या करो, यहाँ एज से लेता हूँ मैं। इस एज से क्या है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए इस एज तक आपको लेना है। एक बार क्लिक करता हूँ। अभी क्या है, इधर पिक टूल लेता हूँ। पिक टूल लेके क्या करना है, इस नोड को होल्ड करके यहाँ पे लाता हूँ। जैसे इधर आता हूँ तो अभी देखो नोड करके दिख रहा है, तभी आपको क्लिक को छोड़ देना है। तो अभी मुझे नंबर ऑफ कॉपीज बनाना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, एक बार इस लाइन को आप डीसेलेक्ट करो। डीसेलेक्ट करके आपको क्या करना है, अभी देखो इधर क्या है, एक्स और वाई एक्सिस करके है। अभी मैं एक्स एक्सिस में क्या करता हूँ, इसको जीरो करता हूँ और जो वाई एक्सिस है तो नीचे की तरफ मुझे कॉपी करना है, लाइंस के कॉपीज लेना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर माइनस एट लेता हूँ, यानी दो लाइन के बीच में का जो स्पेस है उसको एट एम एम रखा है मैंने। अभी देखो इस लाइन को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, कंट्रोल डी प्रेस करना है। कंट्रोल डी प्रेस करने से देखो ये ऐसे कॉपी बन रहा है, ये आपको समझ में आ रहा है। देखो अभी ऐसे नीचे तक आपको लेना है, कंट्रोल डी प्रेस करना है। तो देखो अभी ये डुप्लीकेट बन रहा है। तो देखो अभी इतना होने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इस ये जो लाइन्स हमने लिया था इसको सिलेक्ट करता हूँ। इसको क्या है, रेड कलर देता हूँ। रेड में आके माउस राइट क्लिक करना है, सेट आउटलाइन कलर बोलता हूँ। तो देखो अभी ये लाइन रेड बन गया। अभी अभी ये जो लाइन हमने इधर रखा था इस लाइन को डिलीट कर देता हूँ। तो देखो अभी ये क्या है, कंप्लीट ऐसे ये हो गया। अभी जो बाहर का जो बॉक्स है इसको सिलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ। अभी देखो ये क्या है, इधर कटिंग मार्क है, तो एज टू एज ऐसे कट हो जाता है। तो क्या होता है, डिजाइन क्या है, ठीक से एंड तक आ जाएगा ये। सो ये आपको समझ में आ रहा है। अभी क्या है, इस तरफ आता हूँ। तो इसमें मुझे क्या करना है, पेज नंबर और डेट को देना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर रेक्टेंगल टूल लेके इसे ड्रैग किया मैंने। अभी इसका जो साइज है इसको क्या है, एक विड्थ थर्टी एम एम दिया और जो हाइट है इसको ट्वेल्व एम एम देता हूँ। देने के बाद अभी शेप टूल लेता हूँ, लेके इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है। शिफ्ट के साथ इस पॉइंट को सिलेक्ट करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। तो देखो भी ऐसे आर्क बन गया अभी ये। अभी क्या है, फिर से फ्री हैंड टूल लेके इधर क्लिक करके ऐसे एक लाइन ड्रॉ करता हूँ। लाइन ड्रॉ करने के बाद अभी इस लाइन का जो थिकनेस है इसको थोड़ा बढ़ा लेता हूँ मैं, यानी वन पॉइंट फाइव किया मैंने। अभी इस लाइन को ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करता हूँ, यानी ऑब्जेक्ट में आना है आपको, आके कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट बोलना है। तो ऑब्जेक्ट हो गया। अभी शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करके ई एंड सी बोलना है, यानी हाइट और विड्थ में सेंटर हो गया। सेंटर करने के बाद आपको क्या है, बैक माइनस फ्रंट करना है। तो देखो अभी ऐसे कट हो गया ये। अभी इसको क्या है, सिलेक्ट रखते हुए अभी इसको क्या है, कंट्रोल के बोलता हूँ। तो देखो अभी ये दोनों क्या है, अलग अलग हो गया। अभी अभी क्या है, टेक्स्ट टूल लेता हूँ। टेक्स्ट टूल लेके इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करके आपको क्या करना है, पेज नंबर करके देना है।
पेज नंबर करके देता हूँ। सो इतना देने के बाद अभी एंटर करता हूँ, एंटर करके डेट देता हूँ। डेट दिया मैंने अभी। अभी इधर क्या है, थोड़ा स्पेस देता हूँ मैं। अभी इसको क्या है, स्लैश दिया मैंने। अभी इधर भी क्या है, एक स्लैश देता हूँ। देने के बाद अभी इसको क्या है, पिक टूल लेता हूँ, लेके इसका जो साइज़ है, फॉन्ट साइज़ क्या है, थोड़ा कम कर लेता हूँ। सो अभी इसको क्या है, कलर भी क्या है, एक रेड देता हूँ मैं। देने के बाद इसको क्या है, कंट्रोल के प्रेस करता हूँ तो ब्रेक हो गया अभी। अभी ये जो टॉप में जो लाइन है सिलेक्टेड है, शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करके एल और ई बोलता हूँ तो हाइट में सेंटर आ गया। इसी तरह क्या है, डेट को सिलेक्ट करके इस जो बॉटम में इसको सिलेक्ट करता हूँ, एल और ई बोलता हूँ। अभी एक बार आप क्या करो, इन दोनों को सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करके इसे राइट एरो प्रेस करता हूँ, थोड़ा राइट में लिया मैंने। अभी ये जो लाइन है इसको भी रेड करना है मुझे, इन दोनों को सिलेक्ट करके रेड में आके माउस राइट क्लिक करना है, सेट आउटलाइन बोलता हूँ तो देखो भी ऐसा आ गया। इन सबको सिलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलता हूँ। इसको कहीं पे भी आप क्या है, आपको जितना डिस्टेंस चाहिए उतना डिस्टेंस आप रख के क्या है इसे इधर प्लेस कर सकते हैं। सो अभी देखो ये पेज क्या है, ऐसे रेडी हो गया, ये आपको समझ में आ गया। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।